परम पूजी सिरी बागेशवर धाम सरकार गुरुदेब के परम सानेद्ध में सिरी मत भागवत कथा ग्यानियग्य में पधारे समस्त अतितियों और धरम प्रेमी बंधुओं का हार्दिक स्वागत बंदन अभीनंधन चरण सेबक अजी सेंट चील पहाली बंडा जिला सागर द्टट्री बंडेलकंट का इकप्रावनात्मक सब्डक घ्राप में नाचने निकले हैं तो गुंगट की क्या सर्म मैं नि thực करने निकले तो गूंगट डालने में आपको क्या सव्वप देखते हैं कहां तक मंजिल पहुंचती है आंगे आप सब अनमाइं जी मार्याज की क् नमस्कार में हूँ ब्रम्म दद्दुबे आप साकर एक्स्प्रेस निूस के साथ हैं गुपालदास नीरेच की लाइनों के साथ हम उस सक्सियत से सुरू करेंगे जो बुंदेल खंड की पावन धरा को अमर करने में जुटे हैं आशु जब सम्मानित होंगे मुझे को याद किया जाएगा जहां प्रेम की चल्चा होगी मेरा नाम लिया जाएगा हनुमान भक्त और सनातन धर्म के सुरुक्षक हम इस वक्त मुखातिब हो रहे हैं भागश्वल धाम के चलंद सेवक धीरेंड किष् 뉴스 सास्त्री से जो हनुमान भक्ते हैं कुछ बातें ऐसी होगी जो सिर्फ सनातन धर्म की होगी कुछ बातें ऐसी होगी जो सिर्फ हिंदु हित की होगी भागबत चील पहाड़ी में कापी लाखों सरत धालुआ रहे हैं। उमीद सिर्फ यह है कि आपके मुखालबिन में से हर बो शब्द नकर रहा है जो इन हिंदुगों में एकता अलक जगाने का प्रियास करता हूँ देख रहा है। क्या करेंगे। जैश्याराम, जैवागेशुरधाम की आदिकाल से ही भारत के रिसी मुणी महत्माओं का यह धेय रहा है। उसी के लिए हमारे आदिजगत गुरु संकराचार जी ने मंदरों का निर्मान करवाया था। ताकि सभी सनातनी एक जुट रहें, एक जगए बैठ सकें, संस्कृती पर, आने वाली पीड़ी पर, आने वाले समय पर चर्चा कर सकें। इसलिए आदिजगत गुरु संकराचार ने मंदरों का निर्मान करवाया और आदिकाल से बिदब व्यासजी महराज की परमपरा से स्रिमत भागबत कथा। महा भारत आदिचर्चा हैं जो उन्होंने लेखन की हैं, ये सिर्फ और सिर्फ इसलिए की हैं, कि समय एकता बनी रहे, सोहाद्रता बनी रहे, प्रेम बना रहे, और यह जीवात्मा, परमात्मा से मिलने का एक नया रास्ता खोले और आगे बड़े। तो उसी परिकलपना के साथ महा पुर्षों का जो निर्देश है, संतों का जो निर्देश है, हमारे जो दादा गुरुजी है, उनकी जो पेरना है, उसी को लेकर के आपने जो कहा अलग जगाने का दास का प्रयास है, प्रत्न है, देखते हैं, कहां तक मंजिल पहुंचती ह आँगे आप सब हनमान जी माराज की कृपा के पात्र जैसा सही हो करेंगे वैसा हो का कुछ बातें ऐसी हैं जैसे जो सनातन धर्म की कुछ लोग हैं वो कहीं न कहीं कट रहे हैं कहते हैं नाचने निकले हैं तो भूंगट की क्या सरम नित्यकरने निकले तो भूंगट डालने में आपको क्या सरम है साधु जीवन है, विश्व है, तुलसी, आसंसार मैं भाती-भाती के लोग कचु मानस, कचु देवता, कचु जैजै रसी ताराम सम मिलेंगे, सबसे मुलाकात होगी और इसी का नाम तो जीवन है और इसी का नाम धर्म है कि तरह तरह की गुद्धी के लोगों को एक साथ एक पंडाल के नीचे बैठा देना और एक साथ दर संकलपित करके मानव सिवा करना यही सनातन धर्म की खूपशूरती है ठटली सब तो पर इस्थमान करके गुंदेली बाचाल ठटली कोई गाली नहीं है ठटली बुंदेल कंड का एक भावनात्मक सब्द है हमारी गाउं की माता है जब बहुत ज़्यादा क्रोधे दो दीन बड़े लार्जें बड़े उसमें क्रोध में बालक को सुन्या ठटली के बरे उसका मतलब यह नहीं कि वो अपने बालक को मारना ठटली हम उनको कहते हैं जो राम के नहीं है अत्वा जो राम के ब्रोधी है उनकी ठटली बरे जो राम के पक्षगर है उनका भगा हो जादत संभाग में एक चल्चा गुरूदेव आपको लेके जरूर है एक छूती सी जगा चील पहाई जिसमें दुबस्था है नाम की कोई चीज में लेकिन हर्यारों लोगों को रोजगार में लिया और ये धरती पविक्त हो गई बले बले ओफट जो है बले बले चीज है बल पर जाने बक्तों दो रूप होते हैं लोगों के प्रभाव और एक प्रभाव आपके उपर है कि आप किसको स्विखार करते हैं बागे शुर्धांपीट परंपरान मों अंतरगत्च पर ये मारे दादा गुरू जी भी स्पीट पर बैठ गेते हैं दादा गुरू के पहली आपके आवशक्ता सेरों में भी तो है हर जगह है पर ऐसी जगह भी कथा को पहुंचाया जाएं जहां को पहुंचना पाएं जहांके दो कथा स्रवन करना दूर ना आ पाएं उनके बीच पून जाना पाएं इसलिए केवल चील पहाडी नी सायद आप ये प्रशन करें उसक राम जी बन गये तो राम बन गये हैं हमकूल हमें कुछ बनना नहीं अपना राम फृव से बही हिए अखन भी देक रहान है हैं और मजबुतिया अंद आएगा पूंआ पो अलग जाता है ये सफिद मजदा बाहां कि अधिवासी बहुत पृष्टे लोग हैं आप दल्द भी बता रहा हैं और ये कोई लुक कट रहा है अधिजा लोग और भुद गर्द प्रयास कर रहा है कि आप बिल्कुल एक हिंदू एक कड़ी में बन जाया तो ये जो आधिवासी का अपते बन में कैसे भाव आया अचा हो तो पहले सेही वक्त है वास्तविक्ता में, जो कघा में सुना रहा है। इनको में जी हो नीके पाश टीवी है नहीं, मॉबाल का इंटरनेट ही कघा को जाने थे कोई राम है। लेकर वो पहचान नहीं पाएं, वो समझ नहीं पा रहा हैं। अब पहक भी रहें मिश्मदियों के चक्रन, हम ने के पास बहुंच करके, राम कता सुना करके, उनके उस सब्री का चबतर सुना करके नमताना चाहें। आप उस मनसके ही जिसकी सबरी में राम जी का इंतिजार के और राम को उनके खार आना पढ़ा यह यू कह सकते हैं कि सबरी के खार राम को अनकास जी आना पढ़ा वो अपना ब्याबार रहा कैमरे के पीछे थे संकर विश्कर्मा अनुज विश्कर्मा और मैं हूँ प्रम्मदत्य दुवे और आप देख रहे थे बागिश्वर महारागी का इटने धनुद्वा झाल झाल झाल